प्रॉब्लम देखी है यह प्रॉब्लम हुम देखने वाल है चले आए शिवाब करते हैं यह कोशन आपको परीट आठमक्स के लिए आ सकता है तो बहुत जरूरी है यह हमें सीखना तो प्रॉशन दिया है एक कास्टाइण वीम इस ओफ टी सेक्शन एस शोन इन फिगर ठीक है लोडेड एस ओन विलो इस अरीकर से लोड़ किया है जिए्ट सेख्ट्रोड एक रोश दौस्ट्बुरोड और मैंसिमंट शेर को प्रॉद्ल पॉछा एं हमें इसका शेयर श्ट्रश दिस्ट्ट्वूशन मसला आईग्राम बनाना है तो शेयर स्ट्वूशन डिस्ट्वू अपको बताना है मतलब की कि हमें डायकiation में इसका बनाना है तो इस diagram की मदद पे हमको share force की value निकालने है share force की value कैसे निकलीगी इस diagram की मदद पे simply अगर हम इसका reaction find कर ले न अगर A और B का हम reaction point कर ले तो maximum force हमको वही से मिल जाएगा तो यह है RA और यह है RB इसका reaction हम find कर तक से आराम से हमने पहले पढ़ा था SFB और BMB में और पहले भी हम इसके particular की reaction कैसे find out कर जाए क्योंकि यह symmetrical है देख सब्सक्री 8 meter है और उपर UDL है तो इसको हम आराम से solve कर सकते है WL by 2 set WL by 2 set तो इसका answer कितना आने वाला है W कितना है 1800 1800 into L L है अपका 8 upon 2 ड्याम दीजिए दोनों की meter में है इसले कोई कनोच करने भी जरोज नहीं आपको क्योंकि दोनों भी meter में है इसले कनोचन की जरोज नहीं है तो आप इसको solve करेंगे 1800 into L upon 2 करेंगे तो आपको answer आएगा 7200 0 0 Newton यहाँ पर भी same है क्योंकि 1800 into L upon 2 मस्कि यहाँ पर भी आपको same value आएगा 7200 Newton क्योंकि यह symmetrical beam है तो यहाँ पर आपकी value same आती है दोनों जगे WL by 2 होता है WL by 2 होता है WL यहाँ आपको आपको यह answer मिल जाएगा तो यह जो आपका answer है यह आपका app का answer है चीक है ना यह आपका app है जो आपको आगे चंसरेव करना है यूजिली question में share force given आता है लेकिन आपको share force दिया नहीं है तो आपको यह consider दरीन जाप उसके लिए चीक है चलिए आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं मतलब अब हमें share force तो मिल गया अब हम T section की तरफ बढ़ते हैं इस T section का हमें मोमेंट अफिनल्ष से कल्क्लिएट दरना बड़ेखा क्यूंकि जो हमारा न आकों को salts पर्वन होते हैं उसमें आपकोन के नीचाद दर्फ से i of lee होता है तो आपने आयफ-पीनल्ष्या इसका मोमें से कल्क्लिएट करना है मोमेंट आस इन्यस्टे में चांसुल होते हैं इसलिए हम इससे पहले हम इसमें थोड़ी महिनत कर लेते हैं मतलब यह हम इस ती शिक्षेल में यह क्लाइंट जेंट का सीजी यहाँ पर आने वाला इस वेब्स का सीजी यहाँ पर होगा मतलब 120 का हाफ होगा 60 पे राइट वेब्स का सीजी 60 पे होगा हम यहाँ से ग्राउंड लेवर से काउट कर रहे हैं अब हमें चेहें प्लाइंट का सीजी प्लाइंट का सीजी यहाँ पर आएगा अगर वेब ग्राउंड से लेके यहाँ तक 120 है तो 120 की ऊपर इस 20 का हाफ हो जाएगा 1010 मतलब की 130 राइट कुकि यह 1010 टोटल 20 है तो यह 1010 में डिवाइड होगा तो हमें सीजी तक का डिस्टन्स चाहिए तो मिल गया हमें 130 तो चलिए आएए मुरमेंस चाहिए नोटेयां मोमेंस मध्यूल अगर अपने मेरे पहले वीडियो देखें लिजो में और सी से क्षिंट लिए तो इसमें और से कम तैंब मीमेंस चाहिक लिए आपको बता जेता हैओ आपको यहाँ जेगि डिए तो सिपल्लिए आपको एप को पालम बनाए अ पार अरिया एरिया एरिया ए वन कंसरे करें गया और वाई वन और ए वन वाई वन आप ऐसा चार कॉलम बना लीजिए ठीक है न, इस तरीके से चार कॉलम बना लीजिए सबस्य आसेम तरीका है ये इननोक पिल पाइठ दरने के लिए सबस्य पहले हम पाइठ लेंगे पाइठ कान सा Information पाइठ लेंगे फर्ट पाइठ हम लोग फ्लाइंज फ्लाइंज फ्लांच के अरिया है अरिया किसा संग चंग है अंद्रिडंटु fu20 है नहीं आऊट E 2000 को 2000 यह आगublik ऐरिया है अब चैए हमें फ्लांच का वाइबार बटेत ça ंए वाइंपर प्रेले लेन्ज को डर्लानी लेवल से 1038 मैंने समझा जया तो वहाँ पर 130 क्यासे आया अब जो A1, Y1 है इंपले इस A1 को और Y1 को मल्टिप्लाई करना है मतलब कि 2000 इंटू 130 करना है आपको फ़िस का अंतर आएगा 2600000 चाहर 0 आहेंगे 2600 और 400 अब हाँ वेच की पास जातें वेच पास पूल ये आचेए वेच का एड दो का आने वाल है वेच का लेंगे 120 और डेट कीदना है 20 depth नहीं, 120 depth है और 20 उसका width है तो यह आपकर आमगो 20 into 120 करेंगे 20 into 120 करेंगे तो आंसर आपपाएगा आंसर इतना हैगा 2400 इसके एरिया आपको 2400 आएगा और वेब्स का वेब्स का वाईवान कितना है 60 भापन मेन आपको बतायगा वेब्स का वाईवान 60 कैसा आया मतलब की 120 का आप तो यह आपकर A1 into Y1 करना है मतलब 2400 into 60 करना है तो आपको यह आपर आंसर आएगा 144 144000 144000 इसका आंसर आएगा आपको अब आप क्या करेंगे submission करना है आपको इसका area का submission कर लिजे submission of area कर लिजे submission of area करेंगे तो आपको अंसर आएगा 4400 4400 summation of area summation of A1 अब यह आपर summation of A1 Y1 करना है कितका submission? summation of A1 Y1 कर लिजे यह दोनों को प्लास कर लिजे तो इसका आंसर आपको आएगा तो इसका आंसर आएगा 4 0 4 4 0 4 000 राइट submission of A1 Y1 करेंगे तो अंसर आएगा 4 0 4 000 चीक है? अब आपके पाद submission A1 है submission A1 Y1 है अब इससे आपको वाइबार निकलने वाले तो वाइबार का फार्मूला है वाइबार का फार्मूला होता है submission of A1 Y1 upon submission of A1 चीके न, ये वाल्यू रख दीजे submission A1 Y1 कितना है? 4, 0, 4, 0, 0 इतने 30, 0 से 4, 0, 4, 3, 0 upon summation of A1 कितना है? 4, 4, 3, 0 4, 4, 0, 0 4, 4, 0, 0 जब आप ये calculate करेंगे तो आपको वाइबार का अंसर आएगा इससे calculate कीजिए आपको वाइबार का अंसर आने वाला है 91.82 mm ये आपको वाइबार का अंसर आएगा आपको वाइबार का अंसर आया मतलब आपको क्या मिला? आपको मिला इसका CG इस total body का CG मतलब की इस total body का neutral axis आपको मिल गया N, A आप इस neutral axis का from ground level हमने निदाला है distance है 91.82 चीके ना? 91.82 ground level से इस neutral axis का distance वाइबार चीके? अब हम इसे मिटा लेते इस वाइबार को क्योंकि वाइबार काल्कुलेट कर लिया हमने और ये आपको डाल दिया वाइबार से हमें क्या मिलता है? neutral axis का distance मिलता है 91.82 मिल गया हमें इसको हम अभी मिटा देते हैं अब हमें moment of inertia calculate करना तो moment of inertia का formula क्या होता है? M I moment of inertia का formula होता है I G1 plus A1 X1 plus I G2 plus A2 X2 plus I या आपको moment of inertia का formula है क्योंकि आपको I किस्ता किस्ता करना है I planche करना है plus I web का भी करना है दोनों को plus करना है तो फिर ये for first है और ये for second है इस लिए इस formula में हम अब सब रख देते हैं तो हम लोग सबसे पहले I first के लेंगे I planche के ले तो formula क्या होता है इसका IG का मतलब क्या है IG का मतलब क्या होता है कि उस parts का moment of inertia तो वो कैसे आएगा BD cube by 12 आपने पढ़ा था ना moment of inertia के formula में पढ़ा होगा rectangle का moment of inertia का formula क्या है BD cube by 12 तो यह आप पर आपको BD cube लगाना है तो rectangle का B कितना है hundred into B कितना है 20 लेकिन 20 का cube अपन 12 यह हो गया आपका IG1 plus A1 A1 मतलब area of first body area of first body area हमीं calculate किया था flange यह आमार first body है यह आमार second body है area of first body इतना two thousand two thousand into into H1 का square चलो यह आप बहे आपको बता था H का मतलब क्या होता है आप पर देखे H1 और H2 है H1 और H2 का मतलब क्या होता है H1 मतलब हम लोग first body का H निकालना है H का मतलब क्या होता है जिस भी body का हमें H निकालना है उस body से लेकर neutral axis तक का distance कितना है यह हमें निकालना है वो हम कैसे निकालेंगे अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखेंगे तो brown level से यहाँ तक हमेरे का distance कितना है 130 right ground level से इसकी सीज़ी का distance है 130 लेकिन brown level से neutral axis तक distance कितना है 91.82 यह H में से माइनस कर देंगे 91.82 130 में से हम लोग 91.82 माइनस कर देंगे तो कितना आएगा 38 38.18 right समझा ना आमको यह वाला area चाहिए यह वाला distance चाहिए यह वाला distance के से आएगा 130 में पर 91.82 माइनस कर देंगे तो हमें आएगा H1 यह हमारा H1 है अभी H2 के लिए केलनर करेंगे H2 मतलब क्या है यह हमारा first body है यह हमारा second body है second body है H चाहिए हमे second body के H मतलब इस CG के इस body के CG से neutral axis तक का distance तो वो हम आराम से निकल सकते है 9.82 में हम 60 को माइनस कर देंगे 91.82 माइनस 60 कर देंगे 91.82 में 60 कर देंगे तो आपको इसन आंतर आएगा H2 का 31.82 31.82 समझे आपको हमने H2 को कैसे calculate किया H2 आपको मिलिया अभी हमको यहापर क्या चेयर area हम दाल जायर A1 अभी हमें H1 चेयर H1 कितना है 38.18 38.18 का स्क्वाइर क्यूंकि यहापर दिखते है H1 का स्क्वाइर है तो यहापर हमारा first part complete होता है correct ना यहापर हमा first part complete होता है यह वाला bracket अब हम second bracket की दरख चलते है second bracket हमारा कौन सा है I web I web के लिए हम यह लगाना है तो I web का IG2 मतलब की second body का momentum विनेशा होता second body का BD cube by 12 second body का B कितना है 20 second body का depth कितना है 120 120 का cube वह जाएगा और upon 12 उसके बाद उसके बाद plus A2 A2 मतलब second body का area second body का area हमारा यहापर ट्रेक्वेट की आता 2400 यहापर रगदो 2400 राइट into into क्या है H2 का square H2 कितना है 31.82 31.82 का square ठीके यह आपका second bracket भी complete हो गया अब आपसा second bracket भी complete हो गया आपसा second bracket भी complete हो गया है आपसा simply इसको calcium solve करना है तो जब आप इस पार्ट का solve करेगे साफका answer आएगा 2.98 2.982 into 10 ratio 6 प्लस आप second bracket को solve करेगे तो second bracket का answer आएगा 5.31 into 10 ratio 6 या फिर आप इसको direct calcium total solve कर सके हैं जब आप solve करेंगे इन दोनों को solve करेंगे या फिर टोटल को solve करेंगे साबको final answer जो आएगा वो होगा 8.292 1.292 into 10 ratio 6 यह होगा moment of inertia का formula और moment of inertia का unit कितना होता रहे mm raise to 4 राइट ना moment of inertia अभी आपको निकल गया moment of inertia का इवन्स आता है mm raise to 4 यह आपको answer आगे moment of inertia का 8.292 into 10 raise to 6 यह answer हम पर note करके रख लेदे हैं यह हम रख कर देंगे यह कालकुलेट करना है हमें तो मैं यहापर आप लोग देख लेना मैं यहापर आइप लिख रहा हूं moment of inertia का answer यहापर लिखता हूं i equals to 8.292 8.292 into 10 raise to 6 mm raise to 4 यह i है ठीक है ना क्योंकि यह मैं आपको यह अपकर दोगर क्योंकि आगे हम भी करना है चल्याए आगे बढ़ते हैं सबसे पहले हम निकालेंगे share space distribution for maximum share force tau सबसे पहले हम tau का फर्मुला लिख ले दे अब हम tau की calculation निकार आगे tau का फर्मुला क्या है F A Y बार अपॉन I B यह ना tau का फर्मुला इसमें हम सब कुछ पूट करते हैं सबसे पहले हम tau निकालेंगे अब मैं यह पर इसका diagram बना देता हूँ क्योंकि हम उस तरीके से value उसमें put करते जाएंगे यह 130 भी हमें हटा देता हूँ यह होता है आपका tau मैंक्स यह पर होता है आपका how one और यह पर होता है आपका how two यह हम पर ताउ जिरो होता है और यह पर भी ताउ जिरो होता है यह होता है आपको stress distribution डाइग्राम बस आभी हमें इसके values calculate करनी है और वापपर values put करनी है तो चलिए सबसे पहले हम tau 1 की तरफ बढ़ते हैं tau 1 अब हम simply tau 1 के लिए यही पर्णों लगाएंगे तो f कितना है f देखे हमने यहापर calculate किया था 7200 f तो तब के लिए same है 7200 into tau किता calculate कर रहे हम लोग तो flange का f l a n d e ठीक है ना tau हम लोग flange से calculate कर रहे है तो flange का area कितना है flange का area यहापर calculate क्या था 2000 into 2000 into y bar अब हमें y bar चाहिए अब हमें किसका y bar चाहिए अब हम लोग जो यह tau for flange calculate कर रहे है मतलब कि हम लोग neutral axis के ऊपर के part calculate कर रहे है मैं यहापर आपको draw कर देता हूँ यह हमारा neutral axis है आद हम लोग इसके ऊपर का part calculate कर रहे है तो नोट्रल axis के ऊपर हमारे इस तरी किसी कुछ बना है ठीक है लेकिन आदे हम लोग plan calculate कर रहे है तो जाहिर सी बात है हमें y bar कौन सा चाहिए जने नोट्रल axis से लेकर हमें y bar चाहिए यहां तक का इतना आप पर कैसे मिलेगा है यह ने हमने in त्यूंद ग्या था चस्पीन हे वापकर बता देता अपको यह क्या ज्या आई खूसरान है यह जो फ्लिए एसंद करकर चाहरा था वह इसका अशुष्ट है ॥श्टी यट्ट पोइंट जिसे तटेंट क्योंट इदिन ना आकपको बता देत हो जो फैसे आये यह टोटल लेंख कितना है टोटल लेंख मतलब यह सीजी से लेकर यह लेंख है 130 राइट लेकिन इस 130 में से हम इस 130 में से हम 91, minus करेंगे 91.82 इस 130 में से हम minus करेंगे 91.82 मतलब हमें यह लेंख मिल जाएगा यह लेंख है यहापर जो मैंने जो माच किया है 38.18 वोई लेंख है तो हमें 130-91.82 करेंगे तो यह आएगा यह कैसे आया हमने जब पिशली बार X1 कल्कुरेट किया था ना वोई यह वैल्यू है 38.18 चीके मैं मिटा जेता हूँ आप पिशे रिवाइन गरके देख लेना कि हमने X1 के से कल्कुरेट किया था तो X1 की वैल्यू लेंगे अब इसका वाइबर हमें आ गया चले यह आप पर वाइबर पुट कर देते हैं वाइबर कितना है 38.18 राइट अपोन आई आई का वैल्यू है वापर देखिए मने आप पर आई की वैल्यू भी लिखिए है उपर 8.292 इन्टु 10 रेज़ टु 6 चीक है यह है आपके आई की वैल्यू अब आपको बी चलेए बी किस्ता प्लाइंट का क्यूंकि हम लोग टाउ किस्ता कैलकेट कर रहे हैं टाउ हम लोग प्लाइंट के कैलकेट कर रहे हैं इसलिए भी हामें प्लाइंट का चीए अकि के प्लाइंट के म सबनान फोन हैं वामें लोग आपको आपके हम लोग प्लाइंट के रहे हैं तो ताव 1 का answer आते हैं, हम लोग या पर put कर देंगे, 0.663, यह answer का आपका ताव 1 का, ठीक है, अब हम ताव 2 के तरफ बढ़ते हैं, ताव 2 मसलब क्या, हम लोग ताव वेब का calculate कर रहे हैं, ताव 2 मसलब हम लोग ताव वेब का calculate कर रहे हैं, ताव 2 मसलब हम लोग ताव वेब ताव 1 इक्वल्स तू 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 वेब ऑफ विद्ध ओफ फ्लांच विद्ध ऑफ फ्लांच अपॉन विद्ध ओफ वेब चीक है ना यह कैसे आईगा यह आपर देख सकते हैं अब हम लोग तू तू कल्कुट कर रहे हैं तू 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 की वेल्यों की इटलिए है 0.663 यह रिलेटिशन है आप याद रखें ।ू तू अगर आपको निकालने वेब का तो कैसे निकालेगे ।ू पस अप्लेंगे तू तू विद्ध ऑफ फ्लैंच कितना है width कितना है width of flange upon width of web अभी width का width कितना है यह 20 है ना width of width 20 देख सकते tau 1 into width of flange upon width of web तो यहां से आपको tau 2 मिलने वाला है tau 2 कैसे मिलेगा आपको calculate कीजिए तो आपको tau 2 की value आएगी 3.315 3.315 Newton per annan square यह आपको value आएगी tau 2 की तो चले tau 2 होपना हम लिख लेट है 3.315 3.315 ठीके ना अब आपके पास क्या है आपके पास tau 1 मिल गया tau 2 मिल गया अब आमें tau मैक्स की जर्वत है देख सकते आप एक ही आमनों बस यह tau मैक्स चले आदे हम tau मैक्स कल्विट करते है यह में मिठा जयता हूँ डाग्राम के अभी हर जी आएगा चुकि tau मैक्स के लिए हम लोग को section की नीच्चे वाला part चाहिए अब आमने section की उपर वाला part चाहिए अब आम लोग section की नीच्चे वाला part चाहिए section नहीं neutral axis की नीच्चे वाला part की नीच्चे वाला part चाहिए अब जब की इसका अच्चे से लिए अधा हूँ 91.82 चीक है 91.82 इसका length है तो फिर इसका tg कितने के आएगा इसकी body का cg चाहिए ना हमको simply आप 91.82 को half से इसका half कर दो इस body का आप cg चाहिए अब हम उसकी neutral axis की नीचे count कर रहे हैं तो यह आपन मैं draw के neutral axis के नीचे neutral axis के नीचे length कितना है 91.82 तो हमें अभी इस body का cg चाहिए इस body का cg के से मिल जागा rectangle का cg half से आता है इस 91.82 डिवाइड बाइड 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 चू कर दीजे तो आपको इसका अंतर आएगा 45.9 45.9 इसका अंतर आएगा क्योंकि आभी हमें आगे काम आने वाला है तो चलिए अब हम tau match के लिए calculate कर दे हैं tau match तो formula तो यही same है तो यहाँ पर f रख देंगे f को same है 7200 7200 इंटू एरिया एरिया कौंसा कौंसा एरिया लेंगे आज़े हम लोग एरिया बस उतना लेंगे जितना हमने neutral axis के नीच्छे बनाया है neutral axis के नीच्छे हमने कितना बनाया है एरिया यहाँ पर मिलिख दताओ एरिया हमको सिख इसी का एरिया चीए तो इसका एरिया कैसे आने वाला है 91.82 91.82 इंटू 20 क्योंकि यह distance 20 है ना distance तो यह 20 है बस length कितना ले रहे हम लोग 91.82 दलती से आप यह वाला एरिया मन ले लेना क्योंकि अगर आप यह वाला एरिया ले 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 लिए तो फूरा बलत हो जाएगा क्योंकि यह जो एरिया है यह total length कि ले है web का 120 लेकिन आज हमको total length नहीं लेना है हमको सिख उसना ही length लेना है जिसना neutral axis सकता है तो neutral axis का length लेन्स है 91.82 इसले 91.82 into 20 करेंगे तो आपको area आपकर आने वाला है 1836.4 ठीक है यह area आपको आने वाला है तो यह area आप 4.4 अब into y bar मैं थोड़ा इसको नीचे लिख लिख लिया था तो इसके continuation है आपर problem हो रहा है tau max पिले गाल्यूर कर रहा है आम लोग तो यह आपको tau max कितना है 7200 7200 into area area यह वाला 1836.4 1836.4 into y bar y bar कौंस था यह वाला y bar यह वाला y bar देखे मैंने अपर टेल्ट जिया था कि कीजी इसके neutral axis से नीचे कितना है 45 45.9 45.91 आपन आई momentum इनर साथ सब्सक्राइब मैं 8.29 और उपर लिखा है देखते है 8.292 into 10 raise to 6 into b अब यह आप b कौंता लेंगे b लेंगे तो यह वाला b neutral axis के पर b कौंता है 20 into 20 into 20 करेंगे तो यहाँ पर जब आप इसको calcine में ज्यांस काल्कुल कीजेगा तो आपको tau max का अंतर आएगा tau max का आपको आंतर आएगा 3.66 और इसको यूनिट होगा newton per mm square tau max का यूनिट होता है newton per mm square ठीके यह आपको tau max का आगया अब आप इसको आपको tau max को पुट करना है शेर से डिस्टिपिशन डियाग्राम में तो यह आपको आपका आंतर देखिए आप जब डियाग्राम बनाएंगे न तो यह टाव max की लाइन है न ताव max की लाइन परपेंटुबलर तो न्यूटरल एक्सिव होनी चाहिए अब जब सलूशन कॉल करेंगे जो आप पी पिक्सिंग बनाएंगे उसके राइट साड में स्टेश डिस्टिपिशन डियाग्राम बनना चाहिए यह इसका रूल है ध्यान रखिए और ताव max और न्यूटरल एक्सिव दोनों स्वेम होनी चाहिए तो यह आपर आपका अब पर आप अंसर लिख जाना 3.66 सारा यूट यूट आपर डाल देना नूट पर आपका डाल देना तू आपका सुलिशन कंप्लिट हो गया है तो अबस्ता सुलिशन को ब्लीट हो गया है तो आपका तो याप्यों को या पुत को सब्सक्राइट कीजिए अपने जोस्तर तुझा चेली कीजिए और हमारे चैनल को सस्क्क्राइब कीजिए थेंक यू